Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन के ना Google assistant की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन में Google assistant अगर काम नहीं कर रहा है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपके जो है ना अपने मोबाइल फोन में ये जो गूगल का ऐप है, इस गूगल के ऐप को ना ओपन कर लेना है, ठीक है। अब आपका ये गूगल का ऐप ओपन होगा तो इसमें आपको राइट साइड के टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर पर आपको टैप करना है, ठीक है। अब आपका एक ये पेज आएगा, इसमें आपको नीचे की साइड ना सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको इस सेटिंग के पेज में नीचे की साइड है Google assistant का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड है hey Google and voice match, hey Google and voice match का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको नीचे ना हे गूगल के सामने वाला बटन आपको ये चालू करना है। कैसे करेंगे, देखिए आपको सिंपली इस बटन पर टैप करेंगे ना तो आपका एक ये पेज आ जाएगा, ठीक है। इस पेज में ना आपको नीचे मोर का ये ऑप्शन है, इसे टैप करना है। अब आपको नीचे I agree का ये ऑप्शन दिखाई देता है, I agree पे टैप करना है। अब आपका एक ये पेज आएगा, इसमें आपको नीचे मोर का ये ऑप्शन दोबारा टैप करना है। अब आपका फिर से I agree का ये ऑप्शन आपको दोबारा टैप करना है, तो आपका जो है ना एक ये पेज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको इसे नेक्स्ट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अब आपको यहाँ पर जो है ना इसे not now कर देना है, अभी फिलहाल के लिए not now कर देंगे तो आपका यहाँ पर ये हे गूगल के सामने वाला बटन आपका चालू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है, तो आपका ये जो Google assistant का ऑप्शन था ना, इसके ठीक नीचे आपको वॉइस का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। तो ये जो वॉइस का ऑप्शन है इसे आपको टैप करना है, आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको स्पीच आउटपुट का ये जो ऑप्शन है इसे टैप करना है। तो आपका इस पेज में ना स्पीच आउटपुट के इस पेज में अगर आपका ये नॉन के सामने वाले सर्कल पे टिक मार्क लगा हुआ है तो इसे आपको फुल के ऑप्शन पे टिक मार्क लगाना है, ठीक है। ये आपको कंफर्मेशन कर लेना, फुल पे टिक मार्क लगा होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये जो मैंने आपको इस वीडियो में दो तरीके आपको जो ये बताए ना, इन दोनों तरीकों को आपको यूज करना है, ठीक है ना। इससे आपके मोबाइल फोन का जो Google assistant जो आपका वर्क नहीं कर रहा है, काम नहीं कर रहा है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।